चलो तो आ, अपना कैपेसिटेंस अपन ने पूरा पढ़ लिया। Chapter number one, chapter number two, class twelfth physics का पूरा कंप्लीट हो चुका है। Electric field, force, electric potential, potential energy, dipole, torque, सब कुछ अपन ने कंप्लीट कर लिया है। कैपेसिटेंस भी पूरा कंप्लीट हो गया है। कैपेसिटेंस का रिकॉर्डिंग भी मैंने यहाँ पर यूट्यूब में डाल रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर के चेकआउट कर सकते हैं इस चैनल पे, है ना। चलो तो आगे बढ़ने से पहले मैं जल्दी से बता दूं, अगर आप यहाँ पर मेरे से पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब में ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री है। धीरे से आगे आपका ये लाइव भी आएगा, अभी रिकॉर्डेड लेक्चर्स में डाल रहा हूँ, हर चैप्टर के डालूंगा, है ना। प्लस अगर आप Surajpur के हैं या आसपास के हैं और आप मेरे से यहाँ फेस टू फेस यहाँ बैठ के पढ़ना चाहते हैं तो आप आ, कॉल कर सकते हैं इस नंबर पे और सारी जानकारी ले सकते हैं, seven zero triple six eighty three thousand, है ना। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर एसी क्लासरूम में आपकी क्लास होगी। दिसंबर तक आपकी पूरी की पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। बिफोर दिसंबर, बिफोर दिसंबर नहीं, बिफोर जनवरी, मतलब दिसंबर एंड तक आपका कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा पूरा फिजिक्स का, पूरा कंप्लीट फिजिक्स, जिसके लिए आपको पे करना है सिर्फ चौदह सौ रुपए पर मंथ, है ना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अपन स्टार्ट करते हैं अपना आज का चैप्टर Current Electricity. ठीक है, जैसा कि मैंने पहले ही बता रखा है कि ये IIT-JEE NEET के लेवल पे नहीं जाएगा, ये प्योर NCERT लेवल पे रहेगा, है ना। तो जो भी CBSE या CGBSE की बोर्ड्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मैं बहुत ज्यादा कहानी या अदर चीज नहीं, डायरेक्ट पॉइंट टू पॉइंट अच्छी तरीके से एक्सप्लेन और हर चीज मैं आपको यहाँ पर करने वाला हूं। स्टार्ट करें तो सबसे पहले Current Electricity। अब भैया टेंथ में जब आप Current Electricity पढ़ते हो तो चार्ज और चार्ज की पूरी कहानी बताते हैं, यस और नो। बट अब आप वो पढ़ चुके हो चैप्टर वन और चैप्टर टू में, पढ़े हो कि नहीं? पढ़ चुके हैं। तो अब डायरेक्ट अपन स्टार्ट करेंगे Current Electricity। करंट का मतलब होता है फ्लो, करंट का मतलब होता है फ्लो। जब वाटर करंट तो पानी बह रहा है, वाटर करंट तो पानी बह रहा है, एयर करंट तो हवा बह रही है, वैसे ही electric current मतलब चार्ज बह रहा है। करंट का मतलब होता है फ्लो और electric current मतलब Current Electricity मतलब क्या फ्लो कर रहा है, चार्ज। तो अपन ने सिंपल सी बात बोली, rate of flow of charge, rate of flow of charge through any given cross section area, rate of flow of charge with respect to time is called current, electric current. चलो अब यहां पर दो चीजें आई, अब ध्यान से देखना, यहां पर, यहां पर दो चीजें आई। नोट्स आपको बनाना है, प्रॉपर बनाना है, आप वीडियो को पॉज कर करके बाद में आप इसका नोट्स बना सकते हैं, लेकिन अभी पूरा फोकस होगा आपका समझने में, है ना। तो यहाँ पर दो चीज आई कि भैया चलो rate of flow, rate, rate of change का तो अपन को मालूम है डिफरेंशिएशन करना पड़ता है, यस और नो। अब इतना हो गया सर, पूरा इलेवेंथ पढ़ लिए, डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन साल भर कर लिए हैं, अब अपन को थोड़ा बहुत आइडिया है, यस सबको आइडिया है ना। चलो तो रेट का, rate of change with respect to time मतलब भैया समय के रिस्पेक्ट में कोई चीज कैसे चेंज हो रही है। यहाँ पर आपको क्या बोला है, rate of change of, rate of flow of charge, मतलब समय के रिस्पेक्ट में चार्ज कैसे बह रहा है, लेकिन कहाँ से, किसी गिवन क्रॉस सेक्शन एरिया। तो भैया क्रॉस सेक्शन एरिया होता क्या है, तो सिंपल सा, जैसे जो भी वायर है तो इसके परपेंडिकुलरली अगर आप काटो तो आपको एक एरिया मिलेगा। जैसे ये वायर है, इसके परपेंडिकुलरली मैं काटूं तो यहाँ का ये वाला एरिया मिलेगा, है ना, ये एरिया, ये एरिया क्या है आपका, क्रॉस सेक्शन एरिया। जैसे अगर मैं इसकी बात करूं तो इसके परपेंडिकुलर लेंथ के परपेंडिकुलर काटने में जो एरिया मिलेगा ये क्या है, क्रॉस सेक्शन एरिया। याद रखना मैं ऐसे टेढ़ा काटूंगा तो एरिया बढ़ जाएगा, वो क्रॉस सेक्शन एरिया नहीं है। क्रॉस सेक्शन एरिया कौन सा है, लेंथ के परपेंडिकुलर। तो ये पूरा एरिया आपको जो दिख रहा है this is cross section area, ठीक है। तो किसी गिवन क्रॉस सेक्शन एरिया से एक सेकेंड में कितना चार्ज बहा, that is called current, electric current. तो अपन सिंपली डिफाइन करते हैं, यहाँ से मान लो क्यू चार्ज बहा टी टाइम में तो क्यू बाई टी, लेकिन जो बचपन में आप करते थे टेंथ में क्यू बाई टी, वो आएगा एवरेज करंट। क्या आएगा, अगर आपको करंट चाहिए तो आप क्या लिखोगे, D Q by D T, rate of flow of charge with respect to time. Rate of flow of charge with respect to time is called current. और I average होगा, average total charge flown upon total time taken, ये क्या आएगा आपका एवरेज, एवरेज करंट आएगा, total charge flown upon total time taken. और dq by dt, charge को डिफरेंशिएट करोगे टाइम के रिस्पेक्ट में तो आपको क्या मिलेगा, करंट, ठीक है। अब चार्ज की ऐसा यूनिट क्या है, कूलम, और टाइम की सेकेंड। कूलम पर सेकेंड को अपन ने नाम दे दिया एम्पियर, क्या नाम दे दिया, एम्पियर, ठीक है। कूलम पर सेकेंड को नया नाम दे दिया, क्या नाम दे दिया, बोला भैया बार बार कूलम पर सेकेंड क्या बोलेंगे, करंट इतना इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, क्वांटिटी है, है ना। तो अपन ने बोला इसको नाम दे देते हैं, तो कूलम पर सेकेंड को हम आज से कहेंगे एम्पियर, ठीक है। तो नाम दे दिया एम्पियर। अब करंट स्केलर है कि वेक्टर, तो स्केलर। अब वो टेंसर वेंसर और बाकी क्वांटिटी में अपन नहीं जा रहे, NCERT बेस में आपको मैं बता रहा हूं। अगर आपसे पूछा जाए करंट इज अ स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी, तो आप डायरेक्ट बोलोगे स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। जैसे मैं क्यों, क्यों बोल रहा हूं, देखो जैसे मान लो यहां से करंट आ रहा है टू एम्पियर और यहां से आ रहा है थ्री एम्पियर, तो बताओ यहां पर कितना जाएगा। डायरेक्ट ऐड किया आपने, क्या इस चीज के ऊपर डिपेंड कर रहा था यहाँ एंगल कितना है, अगर मैं एंगल कम कर दूंगा तो कुछ बदल जाएगा क्या, यहां से दो एम्पियर, यहां से तीन एम्पियर, अभी भी यहां से कितना जाएगा फाइव एम्पियर। डायरेक्ट ऐड कर रहे हो। अगर वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन आप फॉलो कर ही नहीं रहे हो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन मालूम है ना, R is equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta, वो लगा रहे हो?
नहीं।
नहीं, डायरेक्ट ऐड कर रहे हो ना। डायरेक्ट ऐड किसको करते हैं? स्केलर क्वांटिटी को करते हैं भैया, है ना। लेकिन हाँ, यहाँ पर अगर मैं इसका डायरेक्शन बदल दूं तो अलग हो जाएगा, आ रहा है कि जा रहा है, तो इसलिए लोग इसको टेंसर वेंसर कुछ कुछ बोलते हैं, टेंसर क्वांटिटी बोलते हैं, लेकिन उसमें मेरे को नहीं जाना बिल्कुल भी, और मैं उसके उस, उस बारे में नहीं बड़ा बता रहा हूँ। अभी अगर आपको पूछा जाए स्केलर या वेक्टर, तो आप क्या बोलोगे? स्केलर, है ना। Current
थ्योरी में लिखने आएगा तो स्केलर लिखेंगे।
is a scalar quantity, ठीक है। एक बार NCERT और रीड कर लेना, अगर NCERT में कहीं पर टेंसर के बारे में दिया होगा तो फिर अपन बताएंगे, अदरवाइज अपन स्केलर ही मानेंगे, ठीक है। ऐसा यूनिट क्या है? ऐसा यूनिट, ऐसा यूनिट इज एम्पियर, ठीक है।
एम्पियर।
और करंट को किसी भी सर्किट में करंट को नापने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसका नाम है एम मीटर, एम मीटर, ठीक है।
वोल्ट।
वो कैसे बनता है गैल्वेनोमीटर से, ये सब चीज के बारे में देखेंगे, है ना। एम मीटर, वोल्ट मीटर, इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में। इंस्ट्रूमेंट्स क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस वगैरह में इंपॉर्टेंट होता है बहुत इंस्ट्रूमेंट्स, है ना, क्योंकि जो प्रैक्टिकल चीजें हैं वो मेंस IIT वाले का फेवरेट होता है क्वेश्चन पूछने के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं। तो करंट की डेफिनेशन अपन ने दे दी। अब एकदम साढ़े साढ़े क्वेश्चन बन सकते हैं। मान लो अगर मैं बोल दूं क्यू है three T square minus four T plus one, है ना, तो T equal to five second में करंट बताओ। अब इतना सारा क्वेश्चन जल्दी से बता दो तुरंत दो सेकंड में। अगर क्यू ये है, so find current in T is equal to five seconds.
Five
कहीं पर एक वायर है जहां से चार्ज फ्लो कर रहा है, और चार्ज फ्लो कितना वो फ्लो कर रहा है, three T square minus four T plus one, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आप बोले सर इतना सिंपल क्वेश्चन भैया क्या दिए हो, आई क्या होता है D Q by D T, तो डिफरेंशिएट थ्री टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा सिक्स टी माइनस फोर, तो five, five into six thirty, thirty minus four twenty six. भैया कहां से आया था तुम्हारा,
ये सॉरी मैं आपको डिफरेंशिएट करना।
डायरेक्ट पुट कर दिए, वो तो क्यू है ना, D Q by D T is your I. इतना इजी क्वेश्चन भी गलत कर दिए। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब टेंथ में अपन इतना सारा समय लगाते हैं पोटेंशियल डिफरेंस पढ़ने के लिए, अब वो तो पढ़ लिए चैप्टर टू में, पोटेंशियल एंड पोटेंशियल डिफरेंस पढ़े ना पूरा। वोल्ट, पोटेंशियल डिफरेंस को नॉर्मल भाषा में वोल्टेज बोलते हैं, जिसकी एसआई यूनिट वोल्ट है, तो आपको सब कुछ आइडिया है वोल्ट के बारे में, मतलब पोटेंशियल के बारे में, है ना। पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज बोल लो, आपको पूरा आइडिया है। करंट के बारे में मैंने अभी आपको बता दिया, करंट सिंपली क्या है, D Q by D T या क्यू बाई टी एम्पियर। अब आते हैं अपन डायरेक्ट Ohm's Law में, किसमें आते हैं, Ohm's Law में, ठीक है। डायरेक्ट अपन आ जाते हैं Ohm's Law.
Ohm's law is a law, law मतलब नियम, कानून है। अपन ने बोला कि भैया दुनिया में ऐसा हो रहा है तो हो रहा है, लेकिन बाद में अपन ने इसका डेरिवेशन भी किया, लेकिन मैं आप लोगों को बाद में कराऊँगा डेरिवेशन इसका, ठीक है। इसका डेरिवेशन अपन करेंगे थोड़ा लेट में, है ना, पूरा आपको अच्छे से बता करके फ्री मीन पाथ क्या होता है, रिलैक्सेशन टाइम क्या होता है, है ना, वो अपन करेंगे लास्ट में। पहले अपन थोड़ी काम की चीजें देख लेते हैं, एक बार थोड़ा काम की चीजें घुस जाए फिर। और वो मैं वैसे बताता नहीं हूँ Ohm's Law का डेरिवेशन क्योंकि इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्योंकि अपन NCERT बेस्ड जा रहे हैं पूरा, तो NCERT में दिया है, इसीलिए मैं वो आपको बताऊँगा, ठीक है। तो अभी आ जाते हैं अपन सीधे Ohm's Law में, है ना। चलो उससे पहले NCERT के हिसाब से चल रहे हैं। देखो अपन ने करंट क्या होता है आपको ये बता दिया है ना, electric current in conductor ये भी अपन देखेंगे, है ना। चलो तो Ohm's Law से पहले वही देख लेंगे क्या, electric current in conductors, conductor में electric current कैसे फ्लो करता है, electric current in conductor, ठीक है, CON। तो electric current in conductor. अब कंडक्टर मतलब भैया फ्री इलेक्ट्रॉन्स है उसके पास, क्या है, यही तो बोलते हैं कंडक्टर और इंसुलेटर। जैसे प्लास्टिक, ये प्लास्टिक, ये इंसुलेटर है, ये इंसुलेटर है, क्यों? क्योंकि इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है। फ्री इलेक्ट्रॉन का मतलब कि भैया जितने भी इलेक्ट्रॉन है बंधे हुए हैं, वो ऐसे फ्री नहीं है मूव होने के लिए। बात समझ में आई? और जो आपका जैसे आयरन है, सिल्वर है, एल्यूमिनियम है, ये सब क्या है, इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स पहले से प्रेजेंट हैं, जो भैया बहुत तेजी से इधर उधर मूव कर रहे हैं। अब, अब होगा क्या, अब ये जैसे कंडक्टर है, मान लो ये कंडक्टर है एक, अब यहाँ पर पहले भी इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, लेकिन अपन बोलेंगे कि इसमें कोई करंट नहीं है। अरे अब ये तुम लोहे की बेंच में बैठे हो, बैठने के बाद करंट मार रहा है क्या? इलेक्ट्रॉन तो फ्लो कर रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं मतलब चार्ज फ्लो कर रहा है, फिर करंट नहीं मार रहा, क्यों? क्योंकि भैया कोई अगर एक इधर जा रहा है तो एक इधर आ रहा है, नेट इफेक्ट जीरो। समझ में आया? तो रैंडमली एक इलेक्ट्रॉन थोड़ी है, करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स हैं, करोड़ों प्रोटॉन तो अपनी जगह फिक्स्ड है, कौन मूव कर रहा है? इलेक्ट्रॉन। अब नेगेटिव चार्ज मूव कर रहे हैं लेकिन रैंडमली मूव कर रहे हैं, है ना, मैं डांस नहीं कर रहा हूं, रैंडमली मूव कर रहे हैं और उनका नेट इफेक्ट क्या आ रहा है? जीरो। अब होगा क्या, जब आपने यहाँ पर लगा दी बैटरी या पावर सप्लाई दे दिया, अब होगा क्या, बैटरी जनरेट करेगी इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या जनरेट करेगी? इलेक्ट्रिक फील्ड। पढ़ चुके हैं, मेरे को अंदर जाने की जरूरत नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, है ना। अब बैटरी लगाते ही जनरेट हो जाएगी इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या जनरेट हो जाएगी? Electric field. Electric field generate हो जाएगी। अब इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गई तो एक बात याद करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए मैंने क्या बोला था, पॉजिटिव चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में फोर्स लगेगा और नेगेटिव चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट। याद आ रहा है?
बोला था। तो अब अब यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज तो फिक्स्ड है, तो नेगेटिव चार्ज को इधर डायरेक्शन में फोर्स लगेगा तो वो इधर मूव करना चालू करेंगे। अभी पहले ऐसे रैंडमली एक ही जगह मूव कर रहे थे, अब जैसे ही बैट, बैटरी आपने लगा दी तो ऐसे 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 मूव करना चालू कर देंगे वो, है ना, रैंडमली, तो शिफ्ट होने लग जाएँगे और वो एक डायरेक्शन में उनका डिस्प्लेसमेंट होना चालू हो जाएगा। तो अब उससे आपको क्या इफेक्ट आएगा, फ्लो ऑफ चार्ज का इफेक्ट आएगा, नेट नेट इफेक्ट आएगा, और अपन उसको क्या बोलेंगे, करंट। तो समझ में आया कंडक्टर में कैसे फ्री इलेक्ट्रॉन्स है लेकिन वो खुद से नहीं बह रहे, आपको बहाना पड़ रहा है, आपको धक्का मारना पड़ रहा है। और वो कौन मार रहा है धक्का, बैटरी। बैटरी फोर्स लगा रही है ना, बैटरी के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रही है और वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो धक्का लगा रही है और इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करना चालू कर रहे हैं, लेकिन वो स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं कर रहे, लेकिन अपन मानेंगे क्योंकि नेट नेट अब उनका डिस्प्लेसमेंट इधर होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट फोर्स लग रहा है। तो अब अपन ऐसा एज्यूम करेंगे हर बार कि भैया जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऐसे सीधे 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 एक ही लाइन में जा रहे हैं। बात समझ में आई? ये ऐसा अपन एज्यूम करेंगे, ऐसा एक्चुअल में हो नहीं रहा है, बट ऐसा अपन एज्यूम करेंगे क्योंकि नेट नेट डिस्प्लेसमेंट तो इधर फोर्स है तो नेट नेट डिस्प्लेसमेंट इधर ही होगा। बात समझ में आ रही है? तो अपन इसीलिए ऐसा मानेंगे। Is that clear? तो ये हो गया फ्लो ऑफ। तो एक कंडक्टर में electric current कैसे फ्लो कर रहा है, ये बात समझ में आ गई। बैटरी जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की आंधी जनरेट कर दे रही है, वो आंधी फोर्स। अब इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहे हैं तो करंट की डायरेक्शन ये, क्योंकि अपन ने डिफाइन किया है पॉजिटिव चार्ज जिधर जाएँगे that is direction of current. तो अगर उसके अपोजिट अगर कुछ मूव कर रहा है, नेगेटिव चार्ज मूव कर रहा है, जैसे पॉजिटिव चार्ज के लिए अपन ने डिफाइन किया ना, पॉजिटिव जिधर जाएँगे वो डायरेक्शन ऑफ करंट, लेकिन पॉजिटिव घूम ही नहीं रहा, नेगेटिव घूम रहा है, तो अपन ने बोला कोई बात नहीं, नेगेटिव जहाँ जा रहा है उसका अपोजिट is direction of current. बात समझ में आई? पॉजिटिव जहाँ जाएँगे वो डायरेक्शन ऑफ करंट, लेकिन अगर पॉजिटिव बह ही नहीं रहे, खाली नेगेटिव बह रहे हैं, तो नेगेटिव जहाँ जा रहे हैं उसका opposite is direction of current. बात समझ में आई? तो नेगेटिव चार्ज इधर जा रहा है तो डायरेक्शन ऑफ करंट ये, तो इसीलिए अपन बोलेंगे कि करंट कहाँ से कहाँ जनरेट होगा, पॉजिटिव से लेकर के नेगेटिव। ये बड़ा वाला पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव, ठीक है। और जो आप पढ़ते हो 1.5 वोल्ट, ये क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस। इस बैटरी के ऊपर भी आएँगे जब बैटरी ईएमएफ वगैरह अपन पढ़ेंगे प्रॉपर, ठीक है क्या। अब आगे आते हैं, अब आते हैं अपन Ohm's Law में। किसमें आते हैं, Ohm's Law. याद रखना जो भी लिखने का है डेफिनेशन डेरिवेशन अगर कुछ भी, तो वो आप स्क्रीन को पॉज करके लिखना है ना। चलो अब Ohm's Law सिंपली क्या स्टेट करता है, टेंथ में भी वही रटे थे, अभी भी वही है, डिट्टो, कोई चेंज, अरे लॉ है वो थोड़ी चेंज हो जाएगा, टेंथ में अलग ट्वेल्थ में अलग, है वो तो सेम रहेगा। तो simply Ohm's law states that current flowing through any given conductor is directly proportional to potential difference across it, है ना। मैं फिर से एक बार धीरे धीरे बोल दे रहा हूँ ताकि आप लोग लिख पाओ। Ohm's law states that at constant temperature, at constant temperature states that at constant temperature, Current flowing through any given conductor is directly proportional to, आप लोग पूरा लिखना ना, directly proportional to potential difference across it, ठीक है, is directly proportional to potential difference across it. Is that clear? Ohm's law को डिराइव करेंगे, भले ही लॉ है, पहले अपन ने लॉ दिया लेकिन बाद में वो प्रूफ हो गया है ना, तो वो अपन लास्ट में करेंगे, बाद में करेंगे, कल के लेक्चर में या परसों के लेक्चर में डिराइव करेंगे, ठीक है। चलो, तो सिंपल आपको मालूम है कि भैया जो करंट है, पोटेंशियल है, that is directly proportional to current, और ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन को हटाने के लिए अपन ने एक कांस्टेंट डाला जिसको अपन क्या बोलते हैं, resistance. क्या बोलते हैं, resistance. कैपिटल भी लिख सकते हो आप इसको, स्मॉल भी लिख सकते हो। आर इज resistance. चलो, अब resistance और resistivity में आने से पहले, है ना, मतलब नहीं, resistivity और resistance पहले कर लेते हैं ताकि फिर वो चीज अपन डिराइव कर पाए। कंडक्टिविटी जो नहीं बताया था मैं आप लोगों को, है ना, उसको। चलो, तो इतना समझ में आ गया। अरे क्या है, टेंथ का ही तो रिवीजन कर रहे हैं, कुछ भी नया नहीं है, वही करंट, वही Ohm's Law, सब कुछ वही, कुछ भी नया नहीं था अभी तक, है ना। और मैक्सिमम चीजें वही है, टेंथ वाली ही रहेंगी, बस लेवल ऑफ क्वेश्चंस क्या होंगे, बढ़ जाएँगे। पहले खाली क्यू बाई टी होता था, अब D Q by D T, अब डिफरेंशिएशन आ गया, बस। मतलब नाइन्थ और टेंथ के सिलेबस में इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन डाल दो, पच्चीस परसेंट इलेवन ट्वेल्थ तो ऐसे ही कंप्लीट हो जाएगा। समझ में आ रहा है? पच्चीस ज्यादा बोल दिया, ठीक है, भावनाओं में बह गया मैं, है ना, ठीक है। मतलब बहुत सारे चैप्टर, अब जैसे वो चैप्टर है वर्क पावर एनर्जी है आपका नाइन्थ का, उसमें इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन डाल दो, वर्क पावर एनर्जी चैप्टर जो इलेवेंथ का है वो आपका आधा कंप्लीट हो जाएगा पूरा। और ये मैं भावना में बह के नहीं बोल रहा हूँ, एक्चुअल में आधा कंप्लीट हो जाएगा अगर इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन ऐड कर दो तो। समझ में आ रहा है? चलो, तो अब Ohm's Law समझ में आ गया। Ohm's law simple, V is equal to I R. अब resistance क्या है और resistivity क्या है, दोनों ध्यान से देखना। कई लोग कंफ्यूज होते हैं, सर resistance क्या है, resistance and resistivity, and resistivity. अब ध्यान से सुनो फिर लिखना, ध्यान से सुनो पहले पूरा, है ना। वीडियो रिकॉर्ड हो ही रहा है तो नोट्स का कोई टेंशन है नहीं, कभी भी लिख सकते हो। तो ध्यान से सुनो, resistance क्या है और resistivity क्या है। मैं बोल दूँ कि ये कंडक्टर है, आपको दे दूँ। अब अगर कंडक्टर है तो इलेक्ट्रॉन्स फ्री है मूव करने के लिए, लेकिन क्या वो अपने आप बह रहे हैं? वो मूव हो रहे हैं, लेकिन क्या वो बह रहे हैं? आपने क्या किया, बैटरी लगाया, फोर्स लगाया, जबरदस्ती उनको बहा रहे हो, मतलब वो नहीं चाहते ना फ्लो होना, आप उनको जबरदस्ती तो कुछ रेजिस्ट करेंगे, तो वो जो नेट नेट रेजिस्ट कर रहे हैं that is resistance, और जितना रेजिस्ट करना चाह रहे हैं that is resistivity. Resistivity nature of conductor है, नेचर ऑफ कंडक्टर या रेजिस्टर, रेजिस्टर का क्या है, नेचर।
जैसे वुड है, वो बिल्कुल भी फ्लो होने नहीं देगा, वो उसका नेचर है। अब चाहे कम लो चाहे ज्यादा लो, मोटा लो चाहे पतला लो, कुछ भी करो, उसका नेचर है कि वो नहीं करने देगा। जैसे सिल्वर, उसका resistance सबसे कम है सिल्वर, बट उसका वायर नहीं बना सकते क्योंकि अपने नाम के आगे अंबानी नहीं लगा है, है ना, ठीक है। तो अब सिल्वर जो है वो सबसे अच्छा कंडक्टर है, मतलब वो सबसे कम रुकेगा, रुकना चाह रहा है, मतलब अगर, आ, उसमें से अगर आपका करंट फ्लो कर रहा है या चार्ज फ्लो कर रहा है तो सबसे कम रुकना चाह रहा है। तो हर मटेरियल का अपना अपना नेचर है कि वो कितना ज्यादा अपोज करना चाह रहा है या नहीं चाह रहा, दैट इज कॉल्ड resistivity. बाकी प्रॉपर डेफिनेशन पढ़ेंगे, बा-, अभी भावनाएँ बता रहा हूं कि resistivity और resistance की भावना क्या है, ठीक है, डेफिनेशन भी बताऊँगा दोनों की। तो नेचर, ये क्या है, nature, resistivity is a nature. और वहीं पर अगर मैं बात करूँ resistance की, तो अब ऑब्वियसली resistivity के ऊपर तो डिपेंड करेगा वो। अगर कोई चीज ज्यादा रोकना चाह रहा है तो नेट नेट उसका जो रुकाव होगा वो तो ज्यादा ही होगा। अब जैसे सिल्वर है, अगर मैं एकदम बराबर लेंथ विड्थ हाइट सब कुछ एकदम सेम लूँ, किसका, दो चीज का, मान लो आपका, आ, एक ले लूँ सिल्वर और एक ले लूँ आयरन, तो ऑब्वियसली जो सिल्वर वाला है उसका resistance कम होगा एज कंपेयर टू आयरन, क्योंकि आयरन की resistivity ज्यादा है ना, उसका नेचर ज्यादा है अपोज करने का, तो ज्यादा अपोज करेगा, सिल्वर का कम है तो वो कम। क्यों? क्योंकि मैंने बाकी सारी चीज क्या ली है सेम, टेम्परेचर भी सेम, सब कुछ सेम, हर कुछ सारी चीज सेम, बस क्या अंतर है, एक मटेरियल सिल्वर एक मटेरियल आयरन, तो आयरन वाला ज्यादा resistance प्रोड्यूस करेगा। तो नेट नेट जो अपोजिशन आ रहा है दैट इज resistance, और वो जितना करना चाह रहा है दैट इज resistivity, ठीक है। हाँ ठीक है क्या, तो resistance और resistivity, अब दोनों को कैसे अपन डिफाइन कर रहे हैं, है ना। Resistance क्या है, प्रॉपर्टी। Resistance क्या है, प्रॉ-, वैसे तो resistivity भी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो resistance is a property that opposes the flow of charge. जो फ्लो ऑफ चार्जेस को जो अपोज कर रहा है दैट इज resistance, दैट इज उस प्रॉपर्टी को अपन बोल रहे हैं resistance. अब resistivity कैसे डिफाइन करते हैं, इधर देखो resistivity कैसे डिफाइन करते हैं। अब उस resistivity को डिफाइन करने के लिए पहले अपन को देखना पड़ेगा factor on which resistance depends. क्या देखना पड़ेगा, factors on which resistance depends. फिर इसमें वापस आएँगे। तो सबसे पहले देख रहे हैं factors on which resistance depends, factors on which resistance depends, ठीक है। कौन कौन से फैक्टर हैं जिसके ऊपर resistance डिपेंड कर रहा है? तो सबसे पहला है टेम्परेचर।
ठीक है, टेम्परेचर सबसे पहला क्या है, टेम्परेचर। तो सिंपल, कंडक्टर में क्या होगा, resistance is directly proportional to temperature. Resistance बढ़ाओगे टेम्परेचर बढ़ेगा। लेकिन सेमीकंडक्टर में उल्टा होता है, सेमीकंडक्टर में उल्टा होता है, resistance is inversely proportional to temperature. उसका रीजन मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूं, ज्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे अपन। सेमीकंडक्टर ऐसा इन्वेंशन था जिससे, इन्वेंशन या डिस्कवरी, जिससे जो पूरी बिल्डिंग के साइज का कंप्यूटर था आज वो इतने छोटे साइज में आ गया है। ऑल थैंक्स टू सेमीकंडक्टर। अगर सेमीकंडक्टर नहीं होता तो ये पॉसिबल नहीं होता। जो आप सुनते हो ना आई फाइव आई सेवन प्रोसेसर, वो प्रोसेसर जो आज की डेट में कितने छोटे होते हैं, सेल से भी छोटे, नैनोमीटर में, seven nanometer, twelve nanometer, fourteen nanometer, मतलब इसको आप देख नहीं सकते, इतने छोटे हो गए। पहले इतने बड़े हुआ करते थे, अब आज इतने छोटे हो गए, इतने बड़े में करोड़ों ट्रांजिस्टर्स आ जाते हैं, है ना। This is all because of semiconductor. जितने भी डायोड्स, एलईडी लाइट्स, ये पूरी एलईडी लाइट्स, ये सिर्फ सेमीकंडक्टर के बदौलत है। सेमीकंडक्टर नहीं होता तो एक, एक भी एलईडी लाइट्स नहीं होती। वो पहले वाले फिलामेंट वाली लाइट होती जो बहुत ज्यादा एनर्जी लेते थे, हीट प्रोड्यूस करते थे, लाइट तो कम प्रोड्यूस करते थे, है ना। तो ये पूरा एलईडी, जितने भी डायोड्स और ट्रांजिस्टर, ये सब पढ़ेंगे अपन, ये है आपके सिलेबस में, बता दूं, ये आपकी सेकेंड बुक में, फिजिक्स की सेकेंड बुक में ये सब कुछ है, तो उसमें पढ़ेंगे, तो अभी हटा देते हैं, है ना। बस एक रीजन बता देता हूं, कंडक्टर में क्या है, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन पहले से हैं, करोड़ों अरबों, है ना। तो अब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, तो ज्यादा टकराएंगे, ज्यादा टकराएंगे तो नेट नेट अपोज ज्यादा होगा, तो इसीलिए टेम्परेचर बढ़ाने में resistance बढ़ता है। बट सेमीकंडक्टर में ना जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो बहुत कम होते हैं, फ्री चार्ज कैरियर्स जो होते हैं वो बहुत कम होते हैं, तो टेम्परेचर बढ़ाते हो तो बॉन्ड्स टूटते हैं, तो और बढ़ते हैं चार्ज, तो इस कारण से कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। टेम्परेचर बढ़ाने में सेमीकंडक्टर में बढ़ जाती है, कंडक्टिविटी बढ़ गई मतलब resistance क्या हो गया, कम, ठीक है। तो पहला है टेम्परेचर, दूसरा है एरिया, दूसरा क्या है, एरिया, है ना। सिंपल सी बात, अगर मैं बोल दूं भैया कि ये गेट है और एक साथ हजार बच्चे बैठे हैं अंदर आने के लिए और एग्जाम होने वाली है, तो सब पीछे वाली बेंच के लिए लड़ेंगे, है ना। अब बोला जाए थ्री टू वन सबको एक साथ आओ, तो लड़ाई झगड़ा मचेगा गेट में। अब अगर मैं गेट का एरिया बढ़ा दूं, पूरा ये दिवाली हटा दूं, तो वहां पर लड़ाई होगी? अरे भले ही बेंच में वहां पर एक दो निपट जाएंगे, वो अलग बात है, बट यहाँ दीवार के पास लड़ाई होगी नहीं। मतलब यहाँ पर लड़ाई झगड़ा को मानो resistance, resistance कम हो गया। दूसरा लेंथ, गली जिसमें से आना है बच्चों को, वो जितनी लंबी होगी उतना लड़ाई चलता जाएगा, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। लड़ाई झगड़ा मतलब resistance ज्यादा। तो एक है एरिया, एक है length of conductor. Area cross section area है, ये क्या है, क्रॉस सेक्शन एरिया, और ये क्या है, length of conductor, length of conductor.
अच्छा मतलब लेंथ बढ़ाते जाएँगे तो resistivity बढ़ती जाएगी।
हाँ, तो लेंथ के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और एरिया के इनवर्सली। खुद सोचो अगर एरिया ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन आराम से जा पाएँगे, तो resistance क्या हो जाएगा, कम। लेकिन जितना लंबा रास्ता में जाना होगा उतना ज्यादा resistance होगा, ठीक है। और फोर्थ प्रॉपर्टी ध्यान से सुनो, अगर बच्चे डिसिप्लिन में होंगे, उनको कोई चीटिंग नहीं करनी होगी, तो चाहे एरिया कम हो चाहे ज्यादा, चाहे लंबाई कम हो चाहे ज्यादा, वो आराम से लाइन बना के आएँगे, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा। सेम वैसे ही लास्ट है नेचर, जैसे यहाँ पर क्या था नेचर ऑफ स्टूडेंट, वैसे यहाँ है नेचर ऑफ कंडक्टर, यहाँ resistor, nature, nature of resistor, nature of resistor, जिसको अपन क्या बोलते हैं, resistivity, resistivity, कि वो कितना अपोज करना चाह रहा है। तो R is directly proportional to rho, R is directly proportional to rho, ठीक है। अब एक और है इन सब के अलावा, आपने मान लो फिजिकल प्रॉपर्टी जो है वो सब कुछ सेम कर दी है ना, length width height physical dimension पूरा सेम कर दिया, उसके बाद भी resistance जो है वो डिपेंड करता है एक फैक्टर के ऊपर। बता सकते हो किसके ऊपर?
डायरेक्शन।
जैसे मान लो मैं लेंथ विड्थ हाइट सब कुछ सेम कर, सब कुछ बना दूँ, जैसे ये है, है ना, ये, ये लेंथ, ये ब्रेथ और ये हाइट। अब इधर देखो, अगर करंट यहाँ से यहाँ जाएगा तो resistance अलग, क्योंकि एरिया अलग लेंथ अलग। अगर करंट यहाँ से यहाँ जाएगा ऐसे इस सरफेस से इस सरफेस में, तो भी सब कुछ अलग। तो क्या है नेक्स्ट, डायरेक्शन ऑफ करंट, कि भैया आपने लेंथ विड्थ हाइट फिजिकल सब कुछ सेम कर दिया, फिर भी उसका अलग अलग resistance आ सकता है कि आपने भैया वायर कहाँ से जोड़ा है, डायरेक्शन ऑफ करंट कहाँ से जा रहा है करंट, समझ में आया? तो उसके ऊपर तो लास्ट क्या है, डायरेक्शन ऑफ करंट। तो ये हो गए सारे के सारे फैक्टर, और इन्हीं सभी फैक्टर को मिला करके अपन फॉर्मूला बनाते हैं R is equal to rho L by A, जो नींद में भी याद होना चाहिए, नींद में भी याद होना चाहिए।
ठीक है, ये नींद में भी आपको याद होना चाहिए। R is equal to rho L by A, R is equal to rho L by A. R क्या है? resistance, resistance, ठीक है, rho resistivity, L length of conductor, area, length of conductor and area, ठीक है।
Resistivity and
R is equal to rho L by A. Is that clear?
Okay.
Clear है, है ना?
Yes sir.
R is equal to resistivity, resistance, length और एरिया, ठीक है, नींद में भी याद होना चाहिए। चलो यहीं पर एक सवाल इसके इसी, इसी से रिलेटेड एक सवाल पूछ लेता हूं मैं, है ना, ताकि बाद में भूल ना जाऊं मैं।
Yes sir.
तो आपको क्या बोला है कि R is directly proportional to rho L by A, directly proportional क्या, equal to rho L by A, ठीक है। तो मेरे को ये बताओ, R is directly is equal to rho L by A, तो मेरे को सवाल बताओ क्या R डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है L के?
Yes sir.
Always.
No sir.
Why?
क्योंकि अगर
क्योंकि सास भी कभी बहू थी, यही बोलने वाले थे।
नहीं,
हाँ, R is equal to rho L by A. मेरा सवाल मैं फिर से पूछता हूं, आर एल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, क्या ऐसा बोलना हमेशा सही है?
क्योंकि अगर नहीं, क्योंकि रो भी तो एक मात्रा में समझ लो सिर्फ रेसिपी
नहीं, गिवन कंडक्टर के लिए भी बोल दिया, एरिया कांस्टेंट होना चाहिए। अगर एरिया कांस्टेंट है तो R is directly proportional to L.
L
Resistivity को तो अपन कांस्टेंट मानते हैं गिवन कंडक्टर के लिए, है ना। तो अगर लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कब बोलोगे? व्हेन ए इज कांस्टेंट. और R is inversely proportional to A कब बोलोगे? When length is constant. अगर लेंथ बराबर है तो आप बोल सकते हो कि एरिया डबल किया तो resistance आधा, बट अगर लेंथ भी चेंज हो रहा है तो बोल सकते हो क्या? मान लो लेंथ डबल हो गया और एरिया आधा, तो resistance तो कोई चेंज ही नहीं हुआ, फिर कैसे प्रोपोर्शनल बोल दिए? समझ रहे हो मेरी भावनाएं कि नहीं समझ रहे हो ना?
यस सर, समझ रहे हैं।
तो आप कब बोलोगे कि R is directly proportional to L? When A is constant, है ना। और आप कब बोलोगे R is directly inversely proportional to A when L is constant. तो याद रखना R is directly proportional to N only when, only when A is constant and R is inversely proportional to A only when L is constant. याद रहेगा? याद रहेगा?
यस सर।
पक्का?
Yes sir.
पक्का? चलो, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लाइक कर सकते हैं, अपने सारे फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं, है ना। और तुम दोनों भी हर एक लेक्चर तुम्हारे स्टेटस में होना चाहिए,
यस।
तो स्टेटस वैसे ही नहीं लगाता।
व्हाट्सएप स्टेटस में। तो मैं लगा देता हूं तुम्हारे फोन से, ठीक है। देखो ये यही सपोर्ट है इनका, इन दो ब-, दो बच्चों के लिए मैं क्लास ले रहा हूं और इनका यही सपोर्ट है।
आप बोले, आप बोले, आप बोले नंबर नंबर दीजिए।
रो रो के क्लास छठे
R is R is directly proportional to L only when A is constant and R, R is inversely proportional to A only when L is constant. ठीक है, याद रहेगा ये बात। चलो, तो अब R equal to rho L by A, आपको पूरी की पूरी बात समझ में आ गई। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं ना, एक क्वेश्चन मैं बता देता हूँ फटाक से, देखो कैसे क्या क्या, और बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम्पल क्वेश्चंस करेंगे सारे, है ना, होमवर्क देते जाऊंगा और वो क्वेश्चंस अपन क्लास में ही डिस्कस करते जाएंगे। तो क्लास वर्क मतलब NCERT के जितने भी एग्जाम्पल क्वेश्चंस हैं वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे, और एक्सरसाइज तो अपन लास्ट में करेंगे ही, जो तुम लोग कैपेसिटेंस की किए ही नहीं होगे अभी तक, करके आए हो तुम, कब डिस्कस करेंगे?
हाँ ग्यारह बोले।
कल।
कल डिस्कस करेंगे वो 11 क्वेश्चंस, ठीक है, लाइव डिस्कस करेंगे अपन पूरे के पूरे क्वेश्चंस, ताकि वो रिकॉर्ड पूरे के पूरे 11 में से जो भी डाउट आएंगे, है ना। और अगर ऑनलाइन किसी को कोई डाउट आएगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना, अगर मैंने वो नहीं किया होगा क्लास में कवर वो क्वेश्चन तो मैं बाद में कर दूंगा। Is that clear?
Yes.
अब सवाल क्या बोल सकता है कि भैया एक रजिस्टर था, है ना, उसको 15 टुकड़ों में बांट दिया, 5 टुकड़ों में बांट दिया, मान लो कितने टुकड़ों में बांट दिया, 5।
हाँ हाँ
तो हर एक टुकड़े का resistance बताओ अगर पूरे का 100 ओम है तो। अच्छा resistance की यूनिट तो बताया ही नहीं मैं, ओम है ना, अभी चलो बता दूंगा। मान लो टोटल resistance का 100 ओम रेजिस्टर resistance है और उसके मैं 5 टुकड़े कर दिया तो हर टुकड़े का कितना होगा, 20, क्योंकि डायरेक्टली एरिया में तो कुछ चेंज किया नहीं, जब अपन ने तोड़ा तो एरिया कांस्टेंट है, तो आप बोल सकते हो directly proportional to length, length को 5 गुना कम किया तो resistance भी 5 गुना कम हो जाएगा। इसके और अच्छे अच्छे सवाल बनेंगे जब अपन सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन पढ़ लेंगे उस समय, ठीक है, तब अपन और करेंगे, तब इसमें थोड़े अच्छे सवाल बनेंगे, अभी तो सारे रद्दी रद्दी सवाल ही है। चलो अच्छा मैं वो बता दूं, आपका आया था Ohm's Law से V is equal to I R, तो R हो गया आपका V by I, V volt current ampere, volt per ampere को ही अपन ने नाम दे दिया ओम। क्या नाम दे दिया? ओम, ओम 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 ओम, ठीक है। Resistance है V by I, V volt ऐसा यूनिट और करंट की ऐसा यूनिट एम्पियर, वोल्ट पर एम्पियर को ही अपन ने नाम दे दिया ओम, ऐसा यूनिट is ओम, और it is it is a scalar quantity, scalar quantity. लगभग इस चैप्टर में सारी चीजें स्केलर हैं, करंट डेंसिटी और इलेक्ट्रिक फील्ड ये सब कुछ छोड़ करके, है ना। चलो तो ये बात समझ में आ गई है ना, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और फिर आज की क्लास कैंसिल खत्म करेंगे, खत्म करेंगे।
बैठ गए कैंसिल ही करनी है तो।
सर आज भावना
चलो बाकी कैमरा बंद होने के बाद कुछ वार्तालाप करेंगे।
लाइक
तुमको डांटने का, होमवर्क के लिए उठक बैठक अभी करना है क्या लाइव? हाँ
नहीं
बोल तो दीजिए।
हाँ।
नहीं, अभी चाहते हो तो अभी मैं गुस्सा दिखा सकता हूँ। हाँ
रहने दीजिए।
चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। चलो तो भाई साहब अपन ने करंट पढ़ लिया, पोटेंशियल तो पहले ही पढ़ लिया था चैप्टर में, Ohm's Law देख लिया, factors on which resistance depends देख लिया, है ना, R is equal to rho L by A और V is equal to I R, ठीक है, ये बात अपन ने देख ली। चलो आगे बढ़ते हैं अपन, क्या बता रहा था मैं, हाँ अब देखो अपन ने Ohm's Law पढ़ा था, V is equal to I R पढ़ा था, ये V is equal to I R। अब ये पोटेंशियल, मान लो अगर कहीं पर कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड है, जैसे अगर आपने बैटरी कनेक्ट करी किसी भी स-, अ, रजिस्टर में या कंडक्टर में, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट होगी। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है तो मैं पोटेंशियल को लिख सकता हूं electric field into length of conductor, है ना। क्या लिख सकता हूं, electric field into length of conductor. कब लिख सकता हूं, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है तो, अगर नहीं है तो मैं क्या करूंगा, E डॉट ds integrate करूंगा, ठीक है, इज इक्वल टू करंट तो आई है, अब resistance को भी लिख सकता हूं मैं रो एल बाई ए लिख सकता हूं। चलो अब यहां देखो एल ने एल को बेरहमी से मार दिया तो ई की वैल्यू आ गई I by A, current by area को अपन बोलते हैं करंट डेंसिटी, है ना। मान लो इतना मोटा एरिया है जिसमें से करंट बह रहा है, तो पर यूनिट एरिया कितना करंट बह रहा है या कितना चार्ज बह रहा है पर सेकेंड, उसको अपन क्या बोलते हैं, करंट डेंसिटी, जिसको अपन किससे डिनोट करते हैं, जे, है ना। अलग से लिखवा भी दूंगा जे, तो जे। और current density is a vector quantity, याद रखना, current is a scalar quantity, लेकिन current density is a vector quantity, क्योंकि उसकी डायरेक्शन अपन वही मानते हैं जो एरिया की डायरेक्शन है, क्योंकि area is a vector quantity, eleven twelfth में एरिया वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो आई बाई ए को क्या बोल दिया, जे, ठीक है। तो E is equal to rho into J। E क्या है, electric field, electric field is equal to rho क्या है, resistivity, resistivity into current density. इसको ऐसा भी कर सकता हूं, रो को उधर ले गया तो वन बाई रो, resistivity का उल्टा रेसिप्रोकल होता है कंडक्टिविटी। क्या होता है, कंडक्टिविटी। मैं अलग से यहां पर लिख देता हूं, इसको थोड़ा साइड, साइड में सरका देता हूं, है ना, इसको मैं साइड में सरका देता हूं इधर, चलो ठीक है। V is equal to I R, ये तो अपन ने यहां तक निकाल लिया। अब देखो एक बात मैं बता देता हूं, one by resistivity is conductivity, sorry conductivity, ठीक है। One by rho is equal to sigma, मैं लिख देता हूं वन बाई रेजिस्टिव, पहले वो लिख देता हूं तुम्हारा one by resistivity is equal to conductivity. Resistivity क्या बता रहा है कि कितना रोकना चाह रहा है, तो कंडक्टिविटी क्या बताएगा, कितना जाने देना चाह रहा है। तो ऑब्वियसली वो दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, रेसिप्रोकल, ठीक है। तो कंडक्टिविटी resistivity की यूनिट अपन नहीं निकाले थे क्या, गजब कर रहे हैं यार अपन, कैसे भूल जा रहे हैं।
हाँ यही तो पढ़े थे, R equal to rho L by A, बड़ा था, ठीक है। तो सिंपल है, आर resistance की यूनिट क्या है, ohm, is equal to resistivity की यूनिट निकालनी है, लेंथ की यूनिट मीटर, एरिया की मीटर स्क्वायर, एक मीटर ने एक मीटर को मार दिया तो आपकी resistivity की यूनिट क्या आ गई, ओम मीटर। नींद में भी याद होनी चाहिए, ऐसा unit of resistivity is ohm metre, है ना, ऐसा unit of resistivity is ohm metre, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये भी पढ़, हाँ, तो one by resistivity, one by resistivity is conductivity. तो ऐसा यूनिट ऑफ कंडक्टिविटी, ऐसा यूनिट ऑफ कंडक्टिविटी क्या हो जाएगा, resistivity का उल्टा, तो one by ohm metre, one by ohm को मो भी बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं, मो, हाँ मो पर मीटर, और ऐसे सिंबल भी बना देते हैं, है ना, उल्टा ओम, ओ
एम एच ओ उल्टा हो। उल्टा हो अपॉन मीटर।
अपॉन मीटर, ठीक है। चलो, और एक और बात क्या बताया था मैं, करंट डेंसिटी, एक और क्या डिफाइन किया था, करंट डेंसिटी। जैसे यहाँ पर हेडिंग डाल सकते हो कंडक्टिविटी और यहाँ पर करंट डेंसिटी, करंट डेंसिटी। तो करंट डेंसिटी अपन ने क्या डिफाइन करी है, current density, current by area, और एरिया वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए current density is also a vector quantity. Coulomb per metre, sorry coulomb बोल रहा हूं, ampere per metre square, current density कैसा यूनिट हो जाएगी, it is a vector quantity, ठीक है। करंट डेंसिटी, करंट डेंसिटी क्या डिफाइन किया अपन ने, करंट पर यूनिट एरिया या करंट बाई एरिया, उसको अपन ने करंट डेंसिटी डिफाइन किया है। चलो अब वापस से यहां पर आ जाते हैं। अब यहां देखो वन बाई रो उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, कंडक्टिविटी। तो अपन क्या लिख सकते हैं, current density is equal to electric field into conductivity, sorry conductivity, conductivity, ठीक है। और खुद सोचो, इलेक्ट्रिक फील्ड, आपने कहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड दी, अब जितनी ज्यादा कंडक्टिविटी होगी है ना उस मटेरियल की, उतने ज्यादा चार्ज फ्लो करेंगे तो उतने ज्यादा करंट डेंसिटी होगी। सेंस बन रहा है इस फॉर्मूले का? बिल्कुल बन रहा है। तो ये आप एक रिलेशन है जो आपको याद रखना है, ठीक है। आज का पूरा लेक्चर कितने देर का हुआ है, 38 मिनट का। अगर फास्ट इंटू टू करके भी देखोगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा, बस नोट, नोट्स जो इनकम्प्लीट है उसके लिए थोड़ा सा समय लगेगा, जो भी पॉज करके, और एक बार आप अगर इसको पूरा देख लोगे घर जाके तो पूरा का पूरा दिमाग में बैठ जाएगा। इसके आगे अपन चैप्टर करेंगे, है ना, दो तीन लेक्चर और लगेंगे, बस इतने ही 38, 39, 40 मिनट्स के, जिसमें ये पूरा का पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलो बस यही है। अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना, कमेंट जरूर कुछ छोड़ देना अगर आपको कुछ अच्छा लगा होगा तो, है, एंड शेयर कर देना अपने सारे दोस्तों के पास, व्हाट्सएप स्टेटस में एंड जहां भी आप कर सकते हो। थैंक यू एवरीवन, फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। जब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।